Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? So, इस वीडियो में हम लोग सिक्स न्यू नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे जो इग्नू के Different Regional Centre की तरफ से रिलीज की गई है, जिसके बारे में आप लोग को जानना जरूरी है। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर आप इग्नू के स्टूडेंट हो, चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेक श्योर आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो हम लोग एक एक करके न्यू नोटिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले Aligarh Regional Centre ने असाइनमेंट सबमिशन करने के लिए फाइनली गाइडलाइंस रिलीज कर दिया है। सो जो भी स्टूडेंट ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिट करना चाहते हैं, Aligarh Regional Centre के जितने भी स्टूडेंट हैं, तो वो गूगल फॉर्म से अपना असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। याद रखिएगा, Aligarh Regional Centre में दोनों मोड में ही असाइनमेंट सबमिट हो रहे हैं, यानी कि ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। अगर कोई स्टूडेंट चाहता है कि ऑफलाइन असाइनमेंट सबमिट करे तो वो स्टडी सेंटर में जाके अपना असाइनमेंट सबमिट कर सकता है, या फिर आप लोग गूगल फॉर्म से अपना असाइनमेंट सबमिट कर सकते हो। उसके लिए गाइडलाइंस रिलीज कर दिया गया है जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। एक चीज यहाँ पे यह भी बोल दिया गया है कि अगर आपने ऑलरेडी हार्ड कॉपी अपने स्टडी सेंटर पे सबमिट कर दिया है तो फिर दोबारा सबमिट करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद से जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि अगर आप ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिट करना चाहते हो तो जो आपका, अ, पीडीएफ फाइल होगा उसका नाम क्या होना चाहिए, पहले एनरोलमेंट नंबर होगा, फिर अंडरस्कोर, फिर आपका प्रोग्राम कोड, फिर आपका अंडरस्कोर, फिर आपका सब्जेक्ट कोड रहेगा। ठीक है, उस तरीका से आपको सबमिट करना है। और अच्छी बात यह है कि मैक्सिमम साइज हंड्रेड एमबी दिया गया है, जो कि पिछले बार से उन्होंने सुधार किया है। पहले सभी रीजनल सेंटर दस एमबी दस एमबी करके रखते थे, अभी हंड्रेड एमबी सभी रीजनल सेंटर ने रखा है। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग अपना अपना असाइनमेंट गूगल फॉर्म के द्वारा सबमिट कर सकते हो, जो भी स्टूडेंट Aligarh Regional Centre से बिलोंग करते हैं। तो और जितने भी स्टूडेंट कोलकाता रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं, जिनका ये क्वेरी है कि उनको असाइनमेंट अपना ऑफलाइन सबमिट करना है या ऑनलाइन करना है, तो देखो अगर आप लोग ऑफलाइन असाइनमेंट सबमिट करना चाहते हो तो स्टडी सेंटर में जाके बाय हैंड सबमिट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिट करना है तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। कोलकाता रीजनल सेंटर की तरफ से ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन करने की फैसिलिटी स्टार्ट की जाएगी, लेकिन कुछ दिनों बाद, I mean और वन वीक के अंदर किसी भी दिन आप लोग को कोलकाता रीजनल सेंटर की तरफ से गाइडलाइंस देखने को मिलेगा, जिसमें आप लोग को फैसिलिटी दिया जाएगा कि गूगल फॉर्म से आप लोग असाइनमेंट सबमिट कर सकते हो। लेकिन अभी अगर आप, अ, सबमिट करना चाहते हो अपना असाइनमेंट तो offline by hand assignment submit कर सकते हो अपने स्टडी सेंटर पे, सभी जगह पे असाइनमेंट सबमिशन लिया जा रहा है। ठीक है, उसके बाद से जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया वो है चेन्नई रीजनल सेंटर की तरफ से। जितने भी स्टूडेंट मास्टर ऑफ साइकोलॉजी और बैचलर ऑफ साइकोलॉजी प्रोग्राम से बिलोंग करते हैं उनका प्रैक्टिकल का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। आठ अप्रैल और नौ अप्रैल को आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम होने वाला है। गूगल मीट से ही आप लोग को ज्वाइन करना होगा। तो जो भी स्टूडेंट चेन्नई रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं, मास्टर ऑफ साइकोलॉजी और बैचलर ऑफ साइकोलॉजी आपका प्रोग्राम है, तो आप लोग इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो और इसमें जो भी शेड्यूल दिया गया है उसको नोट डाउन कर सकते हो। उसके बाद से कोचिन रीजनल सेंटर की तरफ से भी मास्टर ऑफ साइकोलॉजी के प्रैक्टिकल का शेड्यूल जारी कर दिया गया है, लेकिन जितने भी स्टूडेंट हैं उनको इंडिविजुअली उनके ईमेल आईडी पे ही गूगल मीट का लिंक, अ, भेजा जाएगा। ये चीज को मेंशन कर दिया गया है कि Google Meet link is individual and, uh, specific and will be shared by email only. ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट, का प्रैक्टिकल है उनका लिस्ट दे दिया गया, उनका नाम और इनरोलमेंट नंबर के साथ, तो इसको नोट डाउन कर लेना अगर आप कोचिन Regional Centre से बिलोंग करते हो और मास्टर ऑफ साइकोलॉजी आपका प्रोग्राम है तो। उसके बाद से जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया वो है चेन्नई Regional Centre की तरफ से BCA के स्टूडेंट के लिए आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम 2 अप्रैल, 5 अप्रैल, 7 अप्रैल, 8 अप्रैल और 9 अप्रैल को कंडक्ट करवाया जाएगा। कौन सा सब्जेक्ट कोड का एग्जाम कब कंडक्ट करवाया जाएगा, टाइमिंग भी दे दिया गया है और किस गूगल मीट से आप लोग को ज्वाइन होना है उस गूगल मीट का लिंक भी दे दिया गया है। तो इस नोटिफिकेशन को आप लोग डाउनलोड कर लेना और सभी गाइडलाइंस को पढ़ लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही साथ चेन्नई Regional Centre की तरफ से ही BLIS प्रोग्राम के BLI 227, 224 और 229 का भी प्रैक्टिकल कंडक्ट करवाया जा रहा है 3 अप्रैल, 4 अप्रैल और 10 अप्रैल को, तो उसके लिए भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, तो आप लोग इसको नोट डाउन कर सकते हो। और लास्ट में सीआईटी और सीबीएस प्रोग्राम, सीआईटी या सीबीएस प्रोग्राम के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका CITL 001 प्रैक्टिकल का एग्जाम भी 11 अप्रैल को कंडक्ट करवाया जा रहा है, उसका भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो चेन्नई Regional Centre के स्टूडेंट इन तीनों नोटिफिकेशन को जरूर डाउनलोड कर ले अगर वो ये सभी प्रोग्राम से बिलोंग करते हैं तो, ठीक है। उसके बाद से जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है वो है हैदराबाद Regional Centre की तरफ से मास्टर ऑफ साइकोलॉजी MPCL 007 का प्रैक्टिकल का एग्जाम कल होने वाला है। आप लोग का जो MPCL प्रैक्टिकल रिकॉर्ड सबमिट किया था उसका स्टेटस दे दिया गया है। बहुत से स्टूडेंट को बोला गया है कि आप अपना स्कैन कॉपी, जो रिकॉर्ड के स्कैन कॉपी है वो RC हैदराबाद के जो ईमेल आईडी है RC Hyderabad at the rate IGNOU dot A C dot in, वहाँ पे मेल कर देने के लिए, और जहाँ जहाँ पे येस लिखा हुआ है उनको सबमिट करने की जरूरत नहीं है। तो ये बहुत लंबा लिस्ट है, जितने भी स्टूडेंट का MPCL 007 है, ठीक है, तो वो इस लिस्ट को चेक कर लेना और कल ही आप लोग का एग्जाम है तो उसके बाद से आप लोग एग्जाम दे सकते हो। और उसके बाद से RC Karnal की तरफ से जितने भी स्टूडेंट BLIS प्रोग्राम से बिलोंग करते हैं उनका प्रैक्टिकल का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। आप लोग का ग्रुप में एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा प्रैक्टिकल का, ठीक है, ऑनलाइन ही कंडक्ट करवाया जाएगा। तो उसका शेड्यूल यहाँ पे जारी कर दिया गया, कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल हैं वो भी यहाँ पे दे दिया गया है और ऑनलाइन ही कंडक्ट करवाया जाएगा। तो लिंक तो यहाँ पे नहीं दिया गया है, लिंक आपको मोबाइल पे या ईमेल एड्रेस पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट RC Karnal से बिलोंग करते हैं, BLIS उनका प्रोग्राम है, तो फिर आप इस शेड्यूल को नोट डाउन कर सकते हैं। और लास्ट में थर्टी फोर्थ कॉन्वोकेशन के लिए नोटिफिकेशन तो जारी कर ही दिया गया है, सभी Regional Centre के वेबसाइट पे भी अपडेट किया जा रहा है। कुछ कुछ Regional Centre के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट किया गया है इस इनविटेशन लेटर को, और इग्नू के मेन वेबसाइट पे कल या परसों तक अपडेट कर दिया जाएगा। बस यही जान लो कि थर्टी फोर्थ कॉन्वोकेशन 15 अप्रैल को कंडक्ट करवाया जा रहा है, इसलिए अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन कर लो। अगर आपका इस रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे enrolment number not found show कर रहा है तो आपको मेल करना होगा convocation at the rate IGNOU dot A C dot in पे। मेल का फॉर्मेट क्या होना चाहिए वो ऑलरेडी मैंने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया है, इसको आप लोग नोट डाउन कर लेना। मैं फिर से आज टेलीग्राम चैनल पे इस फॉर्मेट को भेज दूंगा ताकि जो भी स्टूडेंट का enrolment number not found show कर रहा है या कोई भी तरह का इशू हो रहा है आपको कॉन्वोकेशन का फॉर्म फिलअप करने में, तो आप लोग इस पे मेल कर सकते हो, ठीक है। तो यही सब था इस वीडियो में, मैं आप लोग को ये सब इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहता था जो कि इग्नू के Different Regional Centre की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज की गई थी असाइनमेंट सबमिशन के बारे में और प्रैक्टिकल के शेड्यूल के बारे में, जिसके बारे में मैंने आप लोग को इस वीडियो में बताया। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो ताकि इग्नू के रिलेटेड हर एक, एक इन्फॉर्मेशन आप लोग को टाइम टू टाइम मिलता रहे। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.